तो दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग, आप सभी का स्वागत है गाइस यहाँ पे एक और वीडियो के अंदर गाइस। और आज हम यहाँ पे बात करने जा रहे हैं हमारे 35 सीसी Mini engine के बारे में। और आज वाले वीडियो में मैं गाइस इस वाले इंजन को डिसमेंटल करने वाला हूँ, मतलब पूरे गाइस हम जो इसके पार्ट एंड पार्ट और पुर्जे गाइस जो है अलग करने वाले हैं। अब ये वाला इंजन जैसे कि आपको पता है 2 स्ट्रोक यहाँ पे जो है 35 सीसी इंजन है, जो कि मैंने काफ़ी बार आपको वीडियोज़ में दिखा चुका हूँ, पर बहुत दिन हो चुके हैं मैंने इस वाले इंजन को यहाँ पे खोला नहीं है, जब से लिया तब से ऐसा ही ये इंजन है। तो हम इसको खोलने वाले हैं। बाकी गाइस अभी सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमारे जो कार्बोरेटर है उसको हटाएंगे। आप इस वाले वीडियो को जरूर से एंड तक देखना, लाइक करना इस वाले वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर आपके पास ऐसा इंजन है तो आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। तो अभी आप जैसे कि देख सकते हो कि हमने जो इंजन का जो यहाँ पे जो है एक पार्ट निकाल लिया जो कि हमारे कार्बोरेटर का था, और यहाँ पे मतलब जो एयर फिल्टर था कार्बोरेटर का वो हमने हटा दिया है। उसके बाद बात की जाए तो अब हम यहाँ पे हटाने वाला है हमारे एक्सेलेरेटर को। तो यहाँ पे जो एक्सेलेरेटर के दोनों स्क्रू है मैंने हटा दिया, और यहाँ पे पूरा जो स्लाइड होती है एक्सेलेरेटर की वो पूरी पूरी यहाँ पे जो है निकल चुकी है। उसी के साथ यहाँ पे मैंने वायर भी जो है एक्सेलेरेटर की यहाँ पे निकाल ली है। अभी आप जैसे देख पा रहे होंगे अब बारी भाई हमारे कार्बोरेटर को हटाने की, और कार्बोरेटर को गाइस हमने हटा दिया है। अब वीडियो को थोड़ा मैं आपको फास्ट फॉरवर्ड में दिखाता हूँ जिससे कि वीडियो जल्दी जल्दी खत्म हो और आपको भी जल्दी जल्दी पता चले कैसे क्या खोलना है। अब आप जैसे देख सकते हो सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं, हम हमारे जो है स्पार्क प्लग को यहाँ पे निकालने वाले। तो स्पार्क प्लग का मैंने यहाँ पे टूल ले लिया जिससे कि गाइस मैं जो स्पार्क प्लग को यहाँ पे खोल लूंगा। और भाई काफ़ी मुश्किल के बाद भाई मैंने स्पार्क प्लग खोला, काफ़ी फिट जो है यहाँ पे मैंने शायद से पहली बार किया था, मतलब पिछली बार, जिस वजह से यहाँ पे मुझे खोलने में थोड़ी परेशानी हुई। पर अभी आप जैसे देख सकते हो स्पार्क प्लग को हमने खोल लिया और इसकी हालत कुछ अभी इतनी ऐसी है, तो मुझे लग रहा है इसको हमें चेंज कर देना चाहिए, पर अभी ये काम चलाओ तो इसको चलने देते हैं। बाकी इसके ऊपर भी आपको वीडियो जरूर से देखने के लिए मिल जाएंगे। अभी यहाँ पे इतने पार्ट्स को जो हमने निकाल लिया है। अब हम मेन बारी आती है भाई हमारे यहाँ पे मैग्नेट कवर को हटाने की। तो अब हम खोलने वाले हैं मैग्नेट कवर। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे जो है ग्यारह नंबर का जो है पाना गाइस ले लिया, ग्यारह नंबर का टूल ले लिया, इसको यहाँ पे इसको फंसा दिया है। और इस टाइप से सिंपल तरीके से भाई जो यहाँ पे मैग्नेट जो है यहाँ पे खुल जाएगा। अभी मैग्नेट कवर गाइस मैंने लगाया नहीं था तो वो भी हमें यहाँ पे खोलना पड़ता, पर अभी आप जैसे देख सकते हो हमने उसको फाइनल खोल लिया है। अब बारी भाई मैग्नेट को निकालने की। तो ये वाले जो है यहाँ पे बोल्ट और जो थे सारे चीज़ें मैंने यहाँ पे एक साइड रख दिया है। अब इसको ऐसे थोड़ा सा पेचकस की मदद से इसके अंदर थोड़ा बहुत हम जो है गैप रेडी करेंगे और इस टाइप से जो है आसानी से मैग्नेट निकल जाएगा। मैग्नेट की आप हालत देख सकते हो अंदर से भाई काफ़ी जंक आ चुका है, तो इसको भी हम अच्छे से थोड़ा घिस विस के फिर से जब इसको असेंबल करेंगे सारी चीज़ें करेंगे। अब हम बारी है भाई हमारी ये छोटी सी की की जो कि वुडरफ की होती है, जो कि मैग्नेट को यहाँ पे पकड़े रखती है क्रैंक शाफ्ट के साथ, तो वो आपको अच्छे से ध्यान से रखनी है। उसके बाद अब बारी आती है भाई पिस्टन और ब्लॉक को निकालने की। अब पिस्टन और ब्लॉक है ना गाइस इधर से यहाँ पे अटैच हुआ है, तो सबसे पहले मुझे जो है यहाँ पे जहाँ पे हमने गाइस हमारे इंजन को प्लेस किया है वहाँ से पहले हटाना पड़ेगा और उसके बाद फिर हमारा जो है इंजन का जो ब्लॉक एंड पिस्टन है वो निकलेगा। अब यहाँ पे तीन जो है यहाँ पे नट लगे हुए थे, उसकी मदद से भाई ये जो पूरा पूरा यहाँ पे मैंने इस वाले जो है लकड़ी के इस पे फिट किया था, तो उसको मैं अभी फटाफट से खोल लूँगा और पूरे के पूरे इंजन को जो है यहाँ पे बाहर निकालूंगा। बाकी आज हम फुल इंजन को डिसमेंटल करने वाले, तो मतलब क्रैंक भी गाइस हम जो है इसके अलग निकालने वाले हैं और मुझे ज़्यादा लगता है इस क्रैंक निकालने में मुझे काफ़ी बड़ी मुश्किल अभी होने वाली क्योंकि बहुत सालों बाद भाई इंजन खुल रहा है और थोड़ा बहुत क्रैंक के ऊपर जंग भी खा चुका है, तो भाई बहुत मुश्किल मुझे ऐसा लग रहा है अभी शुरुआत से होने वाली है। तो चलो कोई बात नहीं, अभी फटाफट से हम चलते हैं और अब हम खोलने वाले भाई हमारा जो है ये वाला जो कॉइल वाला हिस्सा है वो। तो कॉइल वाला जो हिस्सा है इस टाइप से आप जैसे कि देख सकते हो, और ये जो पूरा पूरा ऐसा है। अभी यहाँ से आप देख सकते हो पूरा जो इंजन की हालत इस टाइप से है। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे अभी खोल लेते हैं भाई हमारा ब्लॉक पिस्टन को, उसके बाद यहाँ पे कॉइल वाला हिस्सा खोलेंगे। तो ब्लॉक जो है ये यहाँ पे लगा हुआ था इन तीन तीन से चार बोल्ट की मदद से, मतलब चार बोल्ट चारों साइड लगे हुए थे। तो चारों को चारों बोल्ट को गाइस मुझे यहाँ से हटाना है और जैसे आप छोटे छोटे बोल्ट से गाइस उनके हिसाब से लगे हैं, वैसे हम ब्लॉक को भी गाइस दो पार्ट्स में खोल सकते हैं, पर ऊपर वाला जो उसका हेड है वो मैं आज वाले वीडियो में खोल लेने वाला, क्योंकि वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, वो क्लीन होता है और ज़्यादातर गाइस मुझे लगता है वो आपको खोलना भी नहीं चाहिए। जो यहाँ से आप नीचे से खोलेंगे तो वहीं से आपका जो पूरा काम हो जाएगा। तो फटाफट से गाइस मैं जो अभी इसको यहाँ पर अलग करता हूँ, दो से तीन स्क्रू मैंने इसको हटा लिया है और अभी आप जैसे देख सकते हो फाइनली गाइस हमारा जो अभी ब्लॉक गाइस ऊपर आने वाला है। दो स्क्रू आप इधर से बचे थे वो मैंने निकाले और अभी फाइनली आप जैसे देख सकते हो ये रहा हमारा छोटा सा मस्त सा क्यूट सा पिस्टन और ये रहा भाई हमारा पूरा पूरा ब्लॉक। तो यहाँ पे जो है इस टाइप से अच्छे से हमने इसको बाहर निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे भाई, ब्लॉक को रखेंगे साइड में। ब्लॉक की हालत आप देख सकते हो इस टाइप से, और पिस्टन भी देख सकते हो कितना काला हो चुका है, 2Stroke का इंजन है तो उसके हिसाब से जो इसकी हालत है। तो अब हम क्या करेंगे, फटाफट से ये जो पैकिंग है इसको निकाल लेंगे और उसके बाद जो है हमारा पिस्टन को क्रैंक शाफ्ट से अलग करेंगे, ठीक है। तो वो भी मैं आपको दिखाता हूँ कैसे क्या करना है। बाकी एक बार मैं अच्छे से इसकी पैकिंग क्लियर कर दूँ और अभी आपको मैं थोड़ा बहुत जूम और अच्छे से दिखा दूँ तो ऐसी कुछ यहाँ पे पिस्टन की हालत है। और अभी हम इसका जो लॉक होता है जिसको कि यहाँ पे जो है पिन में यहाँ पे लगा हुआ था तो उसको हमें निकालना है। उससे पहले आप ऐसे जो है कपड़ा नीचे रख लो, जिससे वजह से अगर ये निकलने के बाद नीचे गिर जाए तो बहुत बड़ी परेशानी हो सकती है। तो इस टाइप से आप जो है इसको निकाल सकते हो, या फिर आपके पास छोटे मुँह का जो है पिंचिस हो तो उससे भी आप यहाँ पे निकाल सकते हो पिंचिस, या फिर आप उसको प्लायर भी बोल सकते हो, उससे आप निकाल सकते हो। तो यहाँ पे आप जैसे देख सकते हो भाई फाइनली हमने जो इसको निकाल लिया और अभी यहाँ पे छोटी सी जो पिन लगी होती है वो भी हमने हटा लिया और ये हमारा जो पिस्टन है गाइस पूरा पूरा जो है अलग निकल चुका है। बाकी जो पिस्टन रिंग है गाइस हमने लास्ट टाइम ही गाइस इसकी चेंज की थी, शायद से मैंने आपको वीडियो भी दे रखा होगा, पुराना वीडियो होगा तो आप जरूर से चेकआउट करना उसको। बाकी ये पूरी पूरी क्रैंक और आप देख सकते हो क्रैंक कितनी जंग खा चुकी है क्योंकि ये इंजन था ना गाइस तीन से चार साल भाई पानी के अंदर था और फिर उसके बाद मैं उसको लाया था और उसके बाद मैंने इसको चालू किया था, तो भाई उस हिसाब से इसके अंदर पानी गया होगा तो वैसे भाई जो है इसकी जंग भी खा चुका है वो। पर कोई बात नहीं, अभी हम निकालते हैं भाई फटाफट से गाइस हमारा यहाँ पे जो है पूरा पूरा जो कॉइल वाला हिस्सा है वो। और अभी आप जैसे देख सकते हो पूरा पूरा जो तीन जो है स्क्रू की मदद से भाई ये जो कॉइल वाला हिस्सा है यहाँ पे पकड़ जमाए रखा है, तो ये फटाफट से मैं निकालता हूँ। और अब कॉइल वाला हिस्सा निकलने के बाद हम सीधा बढ़ेंगे भाई हमारे क्रैंक शाफ्ट की तरफ, मतलब हम क्रैंक को अलग करेंगे और जो दोनों क्रैंक के ऊपर से कवर है वो अलग करेंगे। अब आप जैसे देख सकते हो ये आ चुका है हमारा कॉइल और पूरा पूरा कॉइल आप देख सकते हो काफी बढ़िया वैसे लग रहा है। अब ये थोड़ी सी पैकिंग बची थी वो हमने हटा ली और अभी आप देख सकते हो फाइनल जो है ऐसा कुछ यहाँ पे लुक गाइज निकल के आया है। तो अब हम बारी भाई इसको खोलने की, और ये खोलने में भाई काफी मुश्किल अभी होने वाली है ऐसा मुझे लग रहा है। तो ये भी भाई चार नट एंड बोल्ट की मदद से यहाँ पे फिट है, तो चारों साइड के चार गाइज अभी मैं इसको खोलने वाला हूँ। और मुझे ज़्यादातर लगता है कि हमें यहाँ पे इसको खोलने के लिए ट्रिक की मदद लेनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे जो है ऐसी आसान बात ये नहीं होने वाली, क्योंकि गाइस यहाँ पे जो है ये अच्छे से पैक किया हुआ है, इसको पैकिंग वगैरह भी डाली है और अभी तक इसको खोला नहीं है। तो जो क्रैंक शाफ्ट होती है गाइस और जो बेरिंग्स होती है गाइस वो जो है काफ़ी अच्छे से इसके बॉडी के अंदर गाइस जो है पकड़ जमाए रखी होंगी और वो निकल पाना मुझे लगता है थोड़ा अभी मुश्किल भरा हो सकता है। इस वजह से हमें थोड़ा बहुत आइडिया यहाँ पे लगाना पड़ेगा। तो फटाफट से गाइस मैं जो इन चारों को चारों स्क्रू को यहाँ से निकालता हूँ, उसके बाद कुछ ट्रिक्स लगा के गाइस हम जो इनको अलग करेंगे और फिर देखते हैं हमारे जो अंदर से जो क्रैंक शाफ्ट है वो किस टाइप से निकलती है, क्योंकि ऊपर से देखने पे भी आप देख सकते हो तो ऐसी जंग खाई हुई नजर आ रही है। तो भाई निकलने के बाद ही एक्चुअल जो हमें अंदर का जो हिस्सा है वो नजर आएगा। तो अभी आप जैसे देख सकते हो फाइनल हमने चारों के चारों स्क्रू एंड बोल्ट, बोल्ट या नट आप जो भी बात बोलो वो निकाल लिए गए हैं और अब बारी है भाई इसको हटाने की और इसको खोलने की। तो अभी फटाफट से मैं आपको दिखाता हूँ क्या करने वाला हूँ। तो मैं क्या करने वाला हूँ, इसकी मैं छोटी सी जगह है उसके अंदर भाई पेचकस घुसा के भाई इसको ठोक ठोक के निकालने वाला हूँ भाई। उसके सिवा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं था। मैंने थोड़ा बहुत इससे हाथ से ठोक ठाक के इसको ट्राई किया पर कुछ भी थोड़ा सा भी भाई फर्क उसको नहीं पड़ा। फिर उसके बाद मैंने इसके अंदर पेचकस डाला और ठोका तो आप देख सकते हो थोड़ी सी मतलब एक जो है दरार टाइप की यहाँ पे आ चुकी है और दरार मतलब ये दो पार्ट जुड़े होते हैं तो इस वजह से यहाँ पे दरार आ चुकी है और जो पैकिंग है वो मुझे दिखने शुरू हो गई है। फिर मैंने एक ट्रिक लगाई, यहाँ पे जो तीनों चारों बोल्ट से ऐसे अपोजिट साइड लगाया और यहाँ पे बोल्ट लगा के जो है जैसे जैसे मैं नाइट नट जो टाइट करता जाता तो वैसे वैसे निकलते जाता था। और फाइनल गाइस जो हमारी क्रैंक है एक साइड से निकल गई पर एक साइड से अभी भी वो जाम पड़ी हुई है। और फाइनल जो है हमारा जो आप हालत देख सकते हो बेरिंग की कैसी हो चुकी है और ये देखो क्रैंक की हालत क्या हो चुकी है। बाकी ये पूरा हमारा ब्लॉक पिस्टन तो भाई बहुत ही बुढ़िया हालत इसकी हुई है। तो नेक्स्ट वाले वीडियो में हम सबको रिपेयर करेंगे और फिर से इस वाले इंजन को तो इस टाइप से कुछ जो था पूरा पूरा इंजन था जो कि मैंने डिसमेंटल किया और ऐसे कुछ यहाँ पे क्रैंक की हालत थी। मुझे जो क्रैंक की हालत काफ़ी बुरी नजर आ रही है और जो बेरिंग्स की बात की जाए तो वो भी बहुत ही खस्ता कंडीशन में भाई काफ़ी जंग चुके हैं वो। तो मुझे लगता है मैंने सही डिसीजन लिया इसको खोलने का। अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, क्रैंक को घिसेंगे, क्रैंक को पूरा साफ करेंगे, उसके अंदर अगर वो प्ले वगैरह हो तो वो भी हम निकालने की पूरी कोशिश करेंगे। उसके बाद जो दोनों साइड की बेरिंग्स है वो मैं यहाँ पे इस वाले मतलब जो है इंजन की चेंज करने वाला हूँ, जिससे गाइस हमें एक अच्छा परफॉर्मेंस इसके अंदर मिल सकता है। तो ये सारी चीज़ें हम नेक्स्ट वाले वीडियो में जब इसको असेंबल करेंगे उसके अंदर करेंगे। बाकी अगर आपको बेरिंग वगैरह कैसे चेंज करता है उस पर वीडियो चाहिए तो वो भी मैं लेके आऊँगा। तो यही तक आज वीडियो में आप, आपको वीडियो कैसा लगा जरूर से इस वाले वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलेंगे हम सीधा नेक्स्ट वाले वीडियो के अंदर।